पहली कार का जब सपना पूरा होता है तो भारत में अभी भी अमूमन लोगों के पास पहली गाड़ी के रूप में मारुति सुजुकी होती है और मेरे साथ इस समय खड़ी है ऑल न्यू सेलेरियो। सिंपल सा इंट्रो है, मैं आपको इसके स्टेटस के हिसाब से, इसकी कीमत के हिसाब से इसका रिव्यू करके बताने वाला हूँ और बताऊंगा क्या जब ये ऑल न्यू हो चुकी है तो इसमें वो बदलाव कर दिए गए हैं जिसका इंतज़ार वो लोग कर रहे थे जो युवा मन की सोच रखते हैं या फिर युवा हैं। तो चलिए देखते हैं इस सेलेरियो में अब आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी। पहले लेंगे एक डिटेल्ड वॉक अराउंड, क्योंकि मैंने इसका वॉक अराउंड नहीं किया है। इसके बाद में इसको चलाएंगे और माइलेज का भी जिक्र करेंगे, क्योंकि जो कंपनी दावा कर रही लगभग 27 किलोमीटर प्रति लीटर, क्या इससे मिलेगा या नहीं, इन्हीं सवालों का जवाब आप तक लेकर आ रहे हैं सीधे उदयपुर से। पीछे आपको झील नज़र नहीं आएगी, लेकिन जो नज़र आ रहा है वो बहुत ही खूबसूरत है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
Time's been moving slowly, so we already in too deep. Can't get no sleep on each other, heavy teasing all day. And when the sun sets, you asking me to come through, kick it with you. Night turning to morning dew.
तो छह रंगों में उपलब्ध इस सेलेरियो का जो वेरिएंट है जेड एक्स आई प्लस है, ए जी एस के साथ आता है और मैं आज इसका ही रिव्यू कर रहा हूँ। तो अब बता देता हूँ इसमें सामने आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। तो जब आप इसे ख़रीदोगे इसके टॉप वेरिएंट को, तो यहाँ पर क्रोम की पट्टी इसके लोगों को अपने में समेटे हुए वहाँ तक निकल जाएगा। एक ग्रिल आपको ऐसे मिलने वाला है, छोटा सा है, खूबसूरत बन पड़ा है। पहले की तुलना में इसमें ज़्यादा आक्रामकता दिखती है, आक्रामकता से ज़्यादा ये शब्द ज़्यादा सही रहेगा, खूबसूरत दिखता है, तो ये ज़्यादा सटीक बैठता है। इसमें आपको नॉर्मल हेलोजन बल्ब वाला पूरा हेडलैम्प सेटअप मिलता है, रोशनी अच्छी है, फॉग लैम्प यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर कुछ इस तरीके का आपको पूरा क्लैडिंग मिलने वाला है जो कि खूबसूरती के साथ अपने आप में ये दिखाने की कोशिश करता है कि इसमें बदलाव किए गए हैं। जो ये बॉडी कलर है वही आपको यहाँ पर इस जगह पर मिलने वाला है और ये अगर थोड़ा सा ध्यान से आप देखेंगे तो आपको एक एसयूवी अंदाज यहाँ पर मिल जाता है। तो मुझे ये लग रहा है इस गाड़ी को देखते हुए कि काफ़ी खूबसूरत बना है। हालांकि थोड़ी सी इसमें, अ, जो शक्ल नज़र आती है, जो थोड़ा सा इसमें छाप नज़र आती है स्विफ्ट की आती है, तो अगर आप कहीं किसी एंगल से देखेंगे तो स्विफ्ट भी नज़र आ सकती है। तो सामने से इतनी सारी चीज़ें थी, डिसअपॉइंट नहीं करेंगी। जो बदलाव होने थे वो बदलाव इसमें किए गए हैं और मुझे ये बदलाव अच्छे लगे हैं। तो साइड प्रोफाइल की बात करें तो आपको बता दूं, चाहे जितनी बड़ी हो गई हो, चाहे जितनी बदल गई हो, पर मुझसे ज़्यादा ऊंची नहीं हुई। तो आप देख लीजिए इसका कद मुझसे बहुत कम है। एंटीना आपको नॉर्मल वाला मिल जाता है और यहाँ पर आपको ये जो विंडो एरिया मिल रहा है ये काफ़ी बड़ा है। तो अगर देखेंगे तो थोड़ा अगर आप पुरानी सेलेरियो को देख चुके हैं तो लगेगा कि ये थोड़ा ज़्यादा पीछे आता हुआ दिख रहा है। तो जब आप पीछे बैठेंगे ना तो बाहर की दुनिया काफ़ी अच्छी दिखने वाली है और ये ध्यान रखिएगा कि मैं किस गाड़ी की बात कर रहा हूँ, भूल मत जाना कि आप इसे कंपेयर करने लगे BMW Mercedes से। तो ये नॉर्मल गाड़ी के तौर पर जहाँ पर सबके पहले सपने पूरे होते हैं वहाँ पर मैं इसकी बात कर रहा हूँ। बॉडी कलर डोर हैंडल मिल जाते हैं, रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, चाबी से गाड़ी खोलनी है तो ये रहा आपका चाबी और इस तरीके से चाबी इसकी निकल जाती है। तो ये सबको पता है ऑलरेडी, <laughs> तो यहाँ से चाबी निकाल भी सकते हैं। और चाबी में कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ लॉक अनलॉक दो बटन इसमें दिए गए हैं। और इसके ओ आर बी एम पर जब आप इसे बंद करते हैं तो ये ऑटो फोल्डेबल है, मतलब टॉप वेरिएंट में ये चीज़ मिल जाती है और ये बहुत अच्छा लगता है। और जब आप इसे खोलेंगे तो ये पूरा खुल जाएगा। अगर व्हील की बात करें तो आपको बता दूं यहाँ पर जो इसमें टायर लगाए गए हैं वो योकोहामा कंपनी के हैं और इसका जो प्रोफाइल है वो है hundred seventy five sixty R fifteen और कुछ इस तरीके का आपको इसमें ब्लैक स्टाइलिश एलॉय मिल रहा है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है और सुजुकी का लोगो यहाँ पर मिल जाता है। तो ये बहुत ही खूबसूरती इस गाड़ी में ऐड कर रहा है। ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी अच्छा लग रहा है। टूटी फूटी रोड पर मैंने इसे लगाया हुआ है जिससे आपको एग्जैक्टली आइडिया मिल सके। तो साइड से इतनी सारी चीज़ें थी और इस गाड़ी में जो बदलाव किए गए हैं काफ़ी व्यावहारिक है। और जब आप इस गेट को खोलेंगे ना तो इसकी ठग भी सुना देता हूँ। तो नॉर्मल अंदाज में जब ये खोलेंगे तो इस तरीके से खुलता है और इसकी एक विशेषता भी है, तो मैं पहले खोल के दिखा देता हूँ, हालांकि बाद में इंटीरियर का जिक्र किया जाएगा। तो ये काफ़ी हद तक यहाँ तक खुल जाता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये ओपन होता है तो उसका फ़ायदा किसे मिलने वाला है, तो जो जिसका वेट ज़्यादा होगा और गाड़ी में किसी को बैठना है तो बहुत ईजिली वो बैठ सकता है। दिखाऊंगा बैठ के जब इंटीरियर की बात करेंगे। तो पहले देखते हैं इसका रियर और इंजन देखेंगे, इसके बाद में चलेंगे इंटीरियर में। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसका रियर। आइए अब देख लेते हैं इसका रियर। और रियर में आपको यहाँ पर डिफॉगर मिल जाएगा, ये अच्छा चीज़ लगने वाला है इस सेलेरियो के टॉप वेरिएंट में। वाइपर मिल जाता है, सुजुकी का लोगो मिल जाएगा, यहाँ पर सेलेरियो लिखा हुआ है। और जो टेल लैंप मिल रहा है काफ़ी स्टाइलिश दिख रहा है और कुछ तरीके से बूमरैंग स्टाइल में ऊपर जाते हुए दिख रहा है। तो जैसे चैट का साइन होता है कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको मिलने वाला है। खूबसूरत लग रहा है, ये अच्छी चीज़ है और यही होना चाहिए था। सेलेरियो की बैजिंग मिल जाएगी और यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर मिल गया है, मतलब अगर आपको इसे एक्सेस करना है बूट को तो इसे भी दबा के कर सकते हैं, चाबी होनी चाहिए साथ में, नहीं तो फिर आप इसे खोल सकते हैं। और जब आप इसे खोलेंगे तो पार्सल ट्रे यहाँ पर मिल जाएगा और 313 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है और एक इंच छोटा इसमें आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, कोई सामान वगैरह रखना होगा तो मुझे लगता है ज़्यादा मुश्किल नहीं होने वाला है। एक चीज़ और है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो इसे अगर आप पार्सल ट्रे को हटा देंगे, जो कि मैं अमूमन करके दिखाता हूँ, तो पार्सल ट्रे हटा दीजिए। मैं पार्सल ट्रे को रखता हूँ थोड़ी देर के लिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको 60-40 में ये सीट फोल्ड करने की सुविधा मिल जाती है। और अगर ज़्यादा लोग बैठने वाले नहीं हैं, आपको सामान ज़्यादा रखना है तो इस सीट को भी आप फोल्ड कर सकते हैं। तो पूरा सीट फोल्ड कर दीजिए और इसमें सामान रखने की आपको बढ़िया सी जगह मिल जाएगी। तो ये इसकी विशेषता है जो इस गाड़ी में दे दी गई है। और अब मैं इसे रख देता हूँ अंदर जैसे जो था।
और कुछ चीज़ें और रियर में देखते हैं, फिर इस पार्ट को ले चलेंगे इंटीरियर में। तो जब इसे बंद कर देंगे तो यहाँ पर रिफ्लेक्टर मिल जाता है और दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। और जो इसका रियर बम्पर है ये पूरा बॉडी कलर्ड है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। मतलब अगर आकार प्रकार देखेंगे तो आपको कहीं से भी असंतुलित नहीं लगने वाला है। तो ये मुझे सही लगा यहाँ पर। अब मैं आपको ले चलूँगा, इंजन दिखाता हूँ, फिर बैठेंगे इंटीरियर में। सुबह की रोशनी और सुबह की आवाज़ बहुत अच्छी होती है और जब मैं इस समय इंजन दिखा रहा हूँ तो इसका जिक्र इसलिए किया है क्योंकि ये रोशनी और आवाज़ का फ़ायदा तब है जब आपके अंदर एनर्जी है, और इस गाड़ी को जो शक्ति देता है वो है इसका इंजन। और मैंने इसे खोल दिया है तो यहाँ पर कोई इंसुलेशन प्लेट नहीं मिलती है, लग जाता तो ज़्यादा अच्छा रहता और यहाँ की आवाज़ और ज़्यादा नहीं जाती केबिन के अंदर। जो आपको इंजन मिलता है ये तीन सिलेंडर है, के सीरीज़ इंजन है, बहुत ही पॉपुलर है मारुति का, और ये देता है 49 के डब्ल्यू की शक्ति और 89 एन एम का टॉर्क। और इसका जो साइज है 998 सीसी का है। पैकेजिंग आपको अच्छी लगने वाली है थ्रू आउट द इंजन. तो ये सब कुछ यहाँ पर अच्छे से मिल जाता है और मुझे लगता है कि जिस बजट में कंपनी ने इसे इंट्रोड्यूस किया है वहाँ पर ये अपने आप को सार्थक कर रही है। तो दोस्तों आइए लिए चलते हैं आपको इस सेलेरियो के रियर सीट पर और दिखाता हूँ कि यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं। सबसे अच्छा मुझे क्या लगा, इसके अंदर आना, और ये गेट बंद हो चुका है और मुझे काफ़ी अच्छी ठक मिली है। मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा कहीं ना कहीं से एक इम्प्रूवमेंट इसमें नज़र आ रहा है। वो इम्प्रूवमेंट कहाँ कहाँ है वो बताएंगे आपको। तो यहाँ पर मुझे कितनी जगह मिल रही है देख लीजिए। अगर मेरे जैसा व्यक्ति बैठा है ना तो मुझे इतनी जगह मिल जाती है और मुझे फिर भी इतना बचा गया। अगर मैं आगे भी बैठूंगा तो मेरा सीटिंग का पोजीशन ऐसा ही होने वाला है और मुझे इतनी जगह यहाँ मिल जाती है। थोड़ा सामान रखने की यहाँ पर जगह मिल जाती है और जो दो विंडो है ना यहाँ पर दिए गए हैं रियर में, उसको एक्सेस करने के लिए बटन यहाँ पर दिया गया है। तीन लोग बैठेंगे तो एक आदमी कुचला रहेगा, तो एक आदमी नहीं तीनों आदमी कुचले रहेंगे, तो दो आदमियों के लिए बहुत ही कंफर्टेबल रहेगा। लेकिन तीसरा आदमी इसमें बैठने वाला है हंड्रेड परसेंट। यहाँ पर कुछ और नहीं दिया गया है। सिक्सटी फोर्टी में ये इस पे सीट फोल्ड हो जाती है तो अच्छा है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं दिया गया है बजट को ध्यान में रखते हुए, तो मुझे लगता है कि ठीक है ये चलता है, लेकिन कुशनिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है और मुझे लगता है कि लोग इसे काफ़ी पसंद करने वाले हैं। हालांकि सीट थोड़ी सी मुझे अपराइट लग रही है, पर वैसे भी मैं इसमें बैठकर पीछे वाली सीट पर यात्रा नहीं करने वाला। पर इसका मैं डिटेल में आपको कंफर्ट टेस्ट जो मेरा काफ़ी पॉपुलर सेगमेंट है उसके अंदर बताऊंगा आपको कि कितनी चीज़ें और क्या-क्या जगह यहाँ पर ऑफर करती है कंपनी। लेकिन इसी रिव्यू में आपको बता दूं कि दोनों दरवाजे पर आपको पानी की बोतल रखने की जगह मिल जाती है। तो ये अच्छी चीज़ें हैं जो आपको अच्छी लगने वाली है, क्योंकि पार्सल ट्रे दिया गया है तो यहाँ से आप सामान भी पीछे डाल सकते हैं।
अब सीधे अप्रोच करते हैं सामने का और दिखाते हैं वहाँ पर क्या क्या फीचर आपको मिलने वाले हैं। तो इसके मैं फ्रंट सीट पर आ गया हूँ और कुछ चीज़ें आपको बताता चलूँ तो इसमें जो बदलाव किए गए हैं वो बदलाव यहाँ पर दिखने वाले हैं। तो दोनों विंडो को एक्सेस करने के लिए इस जगह को याद रखना पड़ेगा आपको। और ये जो पार्ट यहाँ पर दिया गया है, यहाँ से आप विंडो लॉक अनलॉक और विंडो डाउन और आप ये दोनों यहाँ से कर सकते हैं। और रियर के लिए यहाँ पे दिया गया है। तो इसका फ़ायदा क्या हुआ है कि ड्राइवर भी यहाँ से कर सकता है और पैसेंजर भी यहाँ से बिना पूछे उसके कर सकता है। तो दोनों सहूलियत यहाँ पर दे दी गई है। हालांकि नॉर्मल रखा जाता तो वो भी मुझे पसंद था, मुझे लगता है कि वो ज़्यादा बेहतर रहता, पर क्या है बदलाव ना ज़रूरी होते हैं कई बार अच्छी दिखाने के लिए चीज़ों को। और यहाँ पर इंजन स्टार्ट स्टॉप मिल जाता है। इसके अलावा आपको बता दूँ ये बढ़िया माइलेज क्यों देती है, क्योंकि इसमें जब आप कहीं पर रोकते हैं गाड़ी को तो अपने आप बंद हो जाती है और जैसे आप दोबारा से प्रेस करते हैं क्लच को या ब्रेक पे पैर रखते हैं तो ये दोबारा शुरू हो जाती है। तो ये एक हाइब्रिड की जैसे ये काम करता है। तो यहाँ पर उसको ऑफ करने की भी सुविधा दी गई है। यहाँ पर बटन है, आप दबा देंगे तो वो बंद हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर जो ओ दिए गए हैं इसको फोल्ड करने का और एडजस्ट करने का बटन इस जगह पे दिया गया है, जो कि बहुत ही अनयूजुअल सा है और ये थोड़ा अजीब लग सकता है आपको। तो ये कुछ चीज़ें थी जो अलग सी इसमें दी गई हैं, लेकिन स्टीयरिंग व्हील पर आपको टिल्ट की सुविधा इस वेरिएंट में मिल जाती है। ये अच्छा लगने वाला है। और इस साइड में आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल मिल जाते हैं, यहाँ से फ़ोन उठा सकते हैं आप और साथ ही यहीं पर आप फ़ोन को अगर गाना सुन रहे हैं तो उसके वॉल्यूम को अप कर सकते हैं, एफएम के चैनल को चेंज कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं। तो ये सारी सुविधा यहाँ पर आपको दे दी गई है। इसके अलावा एक अच्छा इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पर दिया मिल जाता है आपको, जिस पर आप स्मार्ट प्ले स्टूडियो जो मारुति का है उसे कनेक्ट कर सकते हैं। लोगों ने कनेक्ट करके दिया हुआ है तो पूरा का पूरा रास्ता वगैरह आपको दिखाता रहता है और बहुत सारे फीचर्स इसमें दिए गए हैं। इसका जिक्र फिर कभी आराम से किया जाएगा, क्योंकि मैं इसको मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ, फिर भी आपको छोटी मोटी चीज़ आपको बता देता हूँ। जब आप इसे शुरू करेंगे तो सुजुकी आपका स्वागत करता है और जब ये शुरू होगा तो यहाँ पर आपको बहुत सारे जो फीचर्स हैं बहुत ही नॉर्मली ये दिखने लगते हैं। तो ऊपर सिर्फ एफएम का साइन या रेडियो का साइन आ जाएगा, फ़ोन, मीडिया, कनेक्ट, इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर दिख जाती हैं। और जब आप जहाँ पर ये तारीख और ये दिन लिखा हुआ है तो उसको जब इधर करेंगे तो रेंज कितना दे रही है गाड़ी वो यहाँ पर आपको नज़र आने लगेगा। तो ये अच्छा लगने वाला है। मुझे अभी 22 किलोमीटर का माइलेज मिल रहा है, 350 किलोमीटर की रेंज है जो इसमें फ़ोन लगा हुआ है और फुल चार्ज है, ये सारा का सारा इस पर दिखाई पड़ रहा है। तो ये कुछ कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें हैं जो इसमें दी गई हैं और मुझे ये काफ़ी पसंद आया। तो आप अपने हिसाब से बहुत सारी चीज़ों को यहाँ से कनेक्ट करके एक्सेस कर सकते हैं। तो ये अच्छा एक पार्ट था, इसका मैंने बता दिया है। थोड़ा सा संक्षिप्त में, डिटेल में कभी चर्चा की जाएगी। और यहाँ पर आपको क्योंकि एजीएस है ऑटो गियर शिफ्ट, तो यहाँ पर आपको ये आर एन एम और डी, इतने सारे बटन मिलते हैं। बटन क्या लीवर मिलता है जिसे आप कर सकते हैं। तो ये अगर रिवर्स में करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा। हालांकि रिवर्स कैमरा नहीं आता है इसमें, दे, दे, दे सकते थे क्योंकि इतना बड़ा टास्क नहीं होता, पर check surrounding for safety but ये सेंसर के तहत आपको ये आगाह करता रहता है जिससे आप सेफ्टी के साथ गाड़ी को पार्क कर सकें। एन और एम और डी मैनुअल में भी आप ड्राइव कर सकते हैं और अगर डी में कर देंगे तो अपने आप चलती रहेगी। तो ये सुविधा यहाँ पर दी गई है। एक बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, चारों तरफ इस पर सिल्वर एक्सेंट मिल जाते हैं, तो ये मुझे अच्छा लगा। और यहाँ पर आपको जो कनेक्टिविटी मिलती है, मोबाइल आप चार्जिंग पर लगा लीजिए, ऑक्स पोर्ट दे दिया गया है, बारह वोल्ट का एक सॉकेट दे दिया गया है, मोबाइल रखने की सुविधा दे दी गई है, दो कप होल्डर दे दिए गए हैं और साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाता है हैंड ब्रेक। और ये रहा इसका ग्लव बॉक्स कंपार्टमेंट जो कि काफ़ी बड़ा है, आप इसमें काफ़ी सामान रख सकते हैं। इसमें दो एयरबैग स्टैंडर्ड मिलते हैं तो ये भी अच्छा लगने वाला है। और जो एसी वेंट है बहुत ही अच्छे से सिल्वर एक्सेंट के साथ आता है, ये बहुत खूबसूरती के साथ अपना काम कर रहा है, पुराने की तुलना में काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। दोनों दरवाजे पर आप एक एक लीटर की पानी की बोतल रख सकते हैं। इसके अलावा आप पर्स वगैरह लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो I R B M दिया गया है, कुछ और फीचर अलग से नहीं मिलता है, नॉर्मल है ये। और सनवाइजर पर आपको वैनिटी मिरर इस साइड में मिल जाता है, इस साइड में आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। और यहाँ रही केबिन की लाइट जो आप यहाँ से ऑन ऑफ जैसे नॉर्मली मिलता रहा है वैसे ही इसमें दिया गया है, इसमें कोई बदलाव कंपनी ने नहीं किया है। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो आपको बता दूं, इसमें आपको छोटा सा टॉप वेरिएंट में एक अलग से एक सिस्टम मिल जाता है एम I D, जिस पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, एवरेज कितना मिल रहा है, किस गियर में है, फ्यूल कितना है, और आप इसको रीसेट कर सकते हैं। इसके ट्रिप पर trip A, trip B, range, ये सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाता है। जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो सब कुछ आपको दिखता रहता है। गेट खुला है तो उसका साइन मिल जाएगा, हैंड ब्रेक अगर ऑन है वो दिख जाएगा, हेडलैम्प अगर ऑन है तो वो भी दिख जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं। सीट की बात करें तो आपको बता दूँ, सीट कंफर्टेबल है, आप इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर एडजस्टेबल की सुविधा दी गई है, इस सीट पर नहीं मिलती है तो आप इसे हाइट भी एडजस्ट कर सकते हैं ड्राइवर साइड में और आगे पीछे कर सकते हैं। तो सब गाड़ी में होता है, जिसमें भी दिया गया है। हैंडल यहाँ पर नहीं मिलता है, हैंडल इस साइड में मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें थी जो आपको इस गाड़ी में मिलने वाली है। मुझे लगता है पुराने की तुलना में जो बदलाव किए गए हैं काफ़ी व्यवहारिक तौर पर इसमें परिभाषित हुए हैं। और जो लोग अपनी गाड़ी को स्मार्ट गाड़ी के तौर पर यूज़ करना चाहते थे, जिन्हें मन था कि उनकी गाड़ी में सारे फीचर्स मिल जाएं, मुझे लगता है मारुति ने बहुत कुछ ऑफर कर दिया है इस कीमत पर, तो उन्हें ये अच्छा लग सकता है। और अभी भी एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा पहली गाड़ी के तौर पर ये सेलेरियो। और यही वजह है कि ये टॉप टेन से बाहर नहीं हुई थी, इसके पहले कंपनी ऑल न्यू ले आई। अब बारी परफॉर्मेंस की, तो इसे चलाकर देखेंगे, वहाँ पर जिक्र करेंगे इसके माइलेज का भी, हैंडलिंग में कैसी है, जब ऑटोमेटिक चलाते हुए कैसा लगता है, और मैनुअल कैसा लगता है ऑलरेडी आप मेरे माइलेज टेस्ट में देख चुके हैं। तो ये चीज़ें अब आपको मेरे परफॉर्मेंस में देखने को मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इसका परफॉर्मेंस टेस्ट। अभी जिस हाईवे पर मैं इसे चला रहा हूँ वहाँ से मैं आप तक परफॉर्मेंस पहुँचाना चाहता हूँ और इसमें ऑटो गियर शिफ्ट मिल जाता है। ये वही वेरिएंट है जिसमें सबसे ज़्यादा माइलेज का दावा करती है मारुति। 26 प्लस किलोमीटर प्रति लीटर तक का माइलेज आपको इस गाड़ी से मिलता है। एग्जैक्ट नंबर आपको यहाँ पर नज़र आ गया होगा। और जब आप शुरू करते हैं तो फटाक फटाक के शिफ्ट करती है और ये शिफ्टिंग बहुत ज़्यादा आपको पता नहीं चलता है और ये इस गाड़ी के प्योर में जाता है। तो प्योर परफॉर्मेंस इससे निकल रहा है। इस सेगमेंट में जब आप बात करते हैं एक लीटर इंजन की, जहां पर बहुत सारे लोग गाड़ियों के सपने को पूरा करते हैं, तो ये सेलेरियो सच में आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाली है। पहले की तुलना में काफ़ी कुछ बदली नज़र आएगी। तो जो रिफाइनमेंट का लेवल है वो अलग जगह पे पहुंच चुका है, अलग स्तर पर पहुंच चुका है। और फिफ्थ गियर में मैं 60 पर चल रहा हूँ और यहाँ पर मुझे एकदम पता नहीं चल रहा है। 60-70 की स्पीड, जो ये हाईवे है इसकी जो लिमिट है वो 80 की है, तो उसे मैं पार नहीं करने वाला हूँ। तो आ, मैं तलाश रहा था कि मेरा कंफर्ट लेवल कहाँ रहने वाला है। तो अगर आप 70 से 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पे चलोगे तो इस गाड़ी में आपको एकदम पता नहीं चलेगा। लेकिन जब इसके आप ऊपर आप चलाना शुरू करोगे, आप 100 पार करोगे, तो वहाँ पर ज़रूर आपको पता चलेगा कि आप इस गाड़ी को चला रहे हैं। और इसका जो रोड से जो आवाज़ आती है वो केबिन में सुनाई पड़ती है। तो इसे आप ये नहीं बोल सकते कि वेल इंसुलेटेड केबिन है, लेकिन साथ में याद रखिएगा कि जितना पैसा आप खर्च कर रहे हो, जहाँ पर इस गाड़ी को खरीद रहे हो, उस लिहाज से इसका जो इंसुलेशन लेवल है वो कहीं से भी आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाला है। तो जब वेल पेव्ड रोड होगी तो वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। जब रोड पर थोड़े थोड़े पैचेस होंगे तो उसका केबिन में आपको पता चलना लाजमी भी है। तो अगर आप शांति वाले केबिन में चलाना चाहते हैं सेलेरियो लेकर, तो बहुत ज़्यादा रफ्तार मत भरिएगा। 70 से 90 के बीच में अपनी रफ्तार ढूंढ लीजिएगा। मुझे पक्का पता है, आप एक तो आप बहुत सारे पेनाल्टी वाले पैसे बचाएंगे जो बहुत सारे आपको चुकाने पड़ते हैं ओवर स्पीडिंग करने के चक्कर में, और उसके अलावा आपका माइलेज भी बेहतर मिलेगा। तो अगर ये सब कुछ चाहते हैं तो आपको ये मेरी बात माननी पड़ेगी, ये ध्यान रखिएगा। जब आप सिंगल रोड पर इसे चला रहे होते हैं, बार बार शिफ्टिंग की ज़रूरत पड़ती है, तो बहुत ही प्रिसाइजली ओवरटेकिंग ये आपको दे देता है और पता नहीं चलता है। तो वहाँ पर भी इस गाड़ी को आप पसंद कर सकते हैं और ये इस गाड़ी के फेवर में जाता है। बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक की बात करें तो आपको बता दूं वहाँ पर ये बहुत ही आराम से चलती है, पता नहीं चलता है आपको। तो आ, वो जो आराम चाहिए लोगों को बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में, क्योंकि जिस तरीके से सिटी कंडीशन बना हुआ है, लोगों को घंटों ट्रैफिक में बिताना पड़ता है, तो उस लिहाज से ये सेलेरियो आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी। एसी की बात करें तो एसी की कूलिंग बहुत अच्छी है। हालांकि उदयपुर में ठंड का मौसम चल रहा है तो यहाँ पर अभी तो मैंने नॉर्मल इसे एक पर डाला हुआ है और यहीं पर ही काफ़ी कूलिंग दे दे रहा है मुझे, इससे ज़्यादा की ज़रूरत मुझे है नहीं अभी। और हीटर अगर ज़रूरत पड़ जाए तो हीटर भी ऑन कर सकते हैं आप।
तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें जो आपको मिल जाती हैं। अगर विजिबिलिटी की बात करें तो आपको बता दूं कि ये पिलर एकदम बाधित नहीं करता है आपकी विजिबिलिटी को, पूरा रोड आपकी आंखों में रहता है और बोनट नज़र आता रहता है। हालांकि मैंने इसे एकदम नीचे शिफ्ट किया हुआ है, बट आप अपने हिसाब से सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। ये इसमें मैनुअली दे दिया है मारुति ने। और जब आप लगातार देर तक बैठे होंगे ट्रैफिक में तो वहाँ पर क्या होगा कि इसमें एक शिफ्ट सिस्टम दिया गया है, क्योंकि ये स्मॉल हाइब्रिड के साथ आता है, जिसे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। और उससे क्या फ़ायदा होगा कि ये जहाँ पर आप खड़े होंगे ना, जहाँ पर ज़रूरत नहीं होगी, अपने आप इंजन बंद हो जाएगा, तो उससे आपका माइलेज इन्हेंस होगा और पेट्रोल बचेगा ही बचेगा, वो तो लाजमी है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इस गाड़ी के साथ में, इस गाड़ी के प्योर में आती हैं। अगर सस्पेंशन सेटअप की बात करें तो वो आ, मुझे काफ़ी बैलेंस लगा इस गाड़ी के लिहाज से। ध्यान रखिएगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ, सेलेरियो की बात कर रहा हूँ। तो इस गाड़ी के लिहाज से सस्पेंशन सेटअप जो है इसका आपको आ, सही मिल जाता है कि ठीक है भैया, आपने जितना खर्च किया है उसके हिसाब से आपको चीज़ें मिलती हैं। और छोटे मोटे उबड़ खाबड़ रास्ते इसको परेशान नहीं कर पाते हैं। गलती से मैं एक जगह ऐसी पहुंच गया था जो कि बहुत ज़्यादा कच्ची रोड थी और मैं आराम से वहां निकल पाया। इसके बाद मैं अपनी इस बात को यहाँ पर स्थापित कर रहा हूँ, यहाँ पर रख रहा हूँ। जो मुझे माइलेज अभी नज़र आ रहा है वो भी मुझे काफ़ी अभी अच्छा इस पर दिखा रहा है। तो ये आ, मुझे लगता है कि अगर आप चलाएंगे इसे आराम से तो बढ़िया माइलेज आपको मिलने वाला है। तो 19 किलोमीटर प्रति लीटर तक का माइलेज ये अभी दिखा रहा है। जब थोड़ा ट्रैफिक हो गया और जब ये ट्रैफिक नहीं था, सुबह सुबह मैंने शुरू किया था, तो ये माइलेज मुझे नज़र आ रहा था करीबन 24 किलोमीटर प्रति लीटर के हिसाब से। कभी मौका मिला तो इसका माइलेज टेस्ट किया जाएगा, लंबा करेंगे, क्योंकि इस बार जो माइलेज टेस्ट आपने देखा सिर्फ छोटे डिस्टेंस का था क्योंकि ज़्यादा वक्त नहीं था, लेकिन इसके बाद में लंबा चला के इसका हम माइलेज टेस्ट करके आपके लिए लेकर आएंगे। कोई और सवाल करना चाहते हैं तो करते जाइएगा, मैं उसका भी जवाब वीडियो के माध्यम से देने की कोशिश करता हूं जिससे आपके सारे क्वेरीज क्लियर हो जाएं। तो ये वो चीज़ें थी जो मैं आपसे बोलना चाहता था। और कुछ व्यवहारिक और चीज़ों का जिक्र कर लिया जाए कि जब कोई गाड़ी चलाते हैं आप तो क्या चाहिए होता है कि भैया स्टीयरिंग आपके हिसाब से हो तो आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे, तो ये भी अच्छा लगता है और ये काफ़ी प्रिसाइज लगती है। हालांकि मैं कम्युनिकेटिव नहीं बोलूँगा कि आप कहीं से टर्न ले रहे हैं फटाक से आपके हिसाब से बहुत कुछ ये कर दे, नहीं, बट हाँ अच्छी लगती है जब आप चला रहे होते हैं और जिस लिहाज से इसको बनाया गया है तो वहाँ पर ही आपको डिसअपॉइंट नहीं करने वाली है। तो जो यहाँ से बटन रिमूव किए गए हैं उसका फ़ायदा क्या हुआ है, अब मैं चला रहा हूँ, मेरी हाइट छः फीट से ज़्यादा है तो मेरे पैर टकरा नहीं रहे हैं दरवाजे में, तो वो सब सिस्टम हटके यहाँ पे आ गया है। तो इसका बेनिफिट कहीं ना कहीं से कंफर्ट के रूप में आपको मिला है। जब ड्राइव कर रहे होंगे तो आप बहुत अच्छे कमांडिंग पोजीशन में रहते हैं और ये मुझे थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा दे रहा है और पीछे बैक से भी मुझे काफ़ी अच्छा एक पंच मिल रहा है। तो अच्छा लग रहा है इसमें कंफर्ट के लिहाज से और व्यावहारिकता के लिहाज से चीज़ों को सही जगह पर कंपनी रखने की कोशिश की गई है। जो बदलाव किए जाते हैं, जो इंजीनियरिंग टीम जिस पर मेहनत करती है, वो कहीं ना कहीं से रिफ्लेक्ट होता है और मुझे वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट हुआ है जो मैंने आपको बताया। तो दोस्तों ये था मेरा ड्राइव एक्सपीरियंस इस गाड़ी के साथ में, जो कि मुझे काफ़ी प्रभावित करता है। आईआरबीएम का भी जिक्र कर दूँ साथ साथ, भूल गया था। तो आईआरबीएम में आपको विजिबिलिटी पीछे की पूरी मिल जाती है, काफ़ी अच्छी जगह पर इसे प्लेस किया गया है, तो ये अच्छा लगता है। और पीछे जो आपको इंटीग्रेटेड हेडरेस्ट दिया गया, हालांकि जब कोई ऊंचे बंदे बैठेंगे तो पीछे से हो सकता है कुछ चीज़ें बाधा उत्पन्न करें, बट फिलहाल ये अभी मुझे तो कोई, कोई पीछे है नहीं कोई, तो मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। तो इस लिहाज से ये गाड़ी अगर कंफर्ट की बात करें तो आपको पसंद आएगी। इम्प्रूवमेंट की बात करेंगे तो अगर आपने सेलेरियो देखी है तो काफ़ी हद तक ये इम्प्रूव हो चुकी है। जगह की बात करें तो इसमें काफ़ी अच्छी जगह मिल जाती है, बहुत सारे यूटिलिटी स्पेसेस मिल जाते हैं। और ए सी ओ सी की बात करें तो ये आपको आ, क्योंकि ठंड में मैंने एक्सपीरियंस किया तो इतना ही बोल सकता हूँ कि सही है अभी, लेकिन बाद में जो गर्मियों में कभी चलाएंगे तो वहाँ पर बता पाएंगे इसका, अभी तो फिलहाल जिक्र करना सही नहीं रहेगा। बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में चलाएंगे तो वहाँ पर एकदम दिक्कत नहीं आने वाली है। सस्पेंशन सेटअप अच्छा है, माइलेज बहुत बढ़िया मिल जाता है। तो कुल मिलाकर ओवरऑल एक्सपीरियंस इस गाड़ी से आपको एक बढ़िया मिलता है और इस बजट में मुझे लगता है काफ़ी अच्छा काम किया है मारुति ने, और हो सकता है कि ये लोगों को और ज़्यादा पसंद आए। और जब कोई गाड़ी जिसकी वेटिंग ना ख़त्म हुई हो और टॉप टेन में हो और फिर भी उसका नया वर्जन आ जाए तो इसके लिए भी मारुति की तारीफ़ करनी पड़ेगी। तो उम्मीद करता हूँ मेरा ये जो है एक्सपीरियंस ये आपको अच्छा लगा होगा जो मैंने किया है। फर्स्ट ड्राइव एक्सपीरियंस था, तो हो सकता है कुछ चीज़ें रह गई हों और जो चीज़ें रह जाएंगी उसका बाद में आपके सामने जिक्र किया जाएगा। अगर आप इस सेलेरियो के साथ भटक कर कहीं जंगल में फंस जाएंगे ना तो फंसेंगे नहीं, निकल जाएंगे, ये मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ। ऐसा ही कुछ मेरे साथ हुआ है। तो ऑफ रोडिंग करने नहीं आए, ऑफ रोडिंग व्हीकल नहीं होते हैं, लेकिन गलती से कच्चे रास्ते पर आ गया लोकेशन ढूंढते ढूंढते और मैं यहाँ पहुँच गया। तो मैंने सोचा चलो यहीं पर साइन ऑफ करते हैं अपने इस वीडियो का। तो मुझे काफ़ी कुछ चीज़ें कहनी है इसके बारे में। तो अगर आपके पास ऐसी गाड़ी होनी चाहिए जो खूबसूरत हो लेकिन सेलेरियो जैसी हो, पॉकेट फ्रेंडली हो, तो ये सेलेरियो आपके लिए ही बनी है, आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी। फीचर्स डिसेंट, डिसेंट मिल जाते हैं, जो अत्याधुनिक ज़माने के फीचर हैं, लोग पसंद करते हैं, जिनको आज के ज़माने की चीज़ें चाहिए वो सब कुछ इसमें कंपनी ने ऑफर कर दिया है। म्यूजिक सिस्टम कैसा है, ये क्या काम करिएगा, मेरे इंस्टाग्राम पर चले आइएगा, वहाँ सुन के जाइएगा। सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ के रोड की कंडीशन के हिसाब से परफेक्ट है, कोई बुरा नहीं लगता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। जब आप किसी ऑफ रोड पैचेस से गुजर रहे होते हैं तो ज़रूर केबिन में थोड़ी आवाज़ जाती है, लेकिन जैसे ही वेल पेव्ड रोड आता है तो वो भी खत्म हो जाती है। तो मुझे लगता है पावर टू वेट रेशियो का इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि हल्की गाड़ी है तो ये आराम से आपको सबसे आगे रखती है।
तो माइलेज क्यों अच्छा है? क्योंकि इसमें जो सिस्टम लगाया गया है, जो रिफाइनमेंट है के सीरीज इंजन का, वो बहुत ही लाजवाब है। और पक्का बता रहा हूँ, जो मारुति दावा करती है 26 किलोमीटर या 26 किलोमीटर से ज़्यादा का, वो आप हासिल कर सकते हैं इस मारुति सुजुकी सेलेरियो से। मैंने इसका माइलेज टेस्ट किया, देखना चाहते हैं तो ज़रूर देख के जाइएगा, आई बटन पर दे दे रहा हूँ। और फिलहाल इतना ही कहना था। तो अगर आप एक ऐसी गाड़ी खरीदना चाहते हैं जो आपकी पहली कार हो और थोड़ी अलग हो, थोड़ी हट कर हो, तो मुझे लगता है Maruti Suzuki Celerio pocket friendly है और बजट में आपके गैराज में खड़ी हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फिर मुझसे कुछ रह गया, कुछ और जानना जुड़ना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पर चले, मेरा इंस्टा हैंडल है amit dwivedi, सवाल करें सारे जवाब ले जाएँ।